क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे मुश्किल काम क्या है? दुनिया का सबसे मुश्किल काम है अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करना, उन्हें अच्छे संस्कार देना, उन्हें एक अच्छा इंसान बनाना, उन्हें मानसिक रूप से मजबूत बनाना। दोस्तों, इस काम को मैं मुश्किल इसलिए बोल रहा हूँ कि आप परवरिश में कितनी ही मेहनत कर लें, कितने ही अच्छे रिसोर्स लगा लें, कितने ही अच्छे टीचर लगा लें, लेकिन आप इसमें हंड्रेड परसेंट कभी श्योर नहीं हो सकते। आज मैं कुछ आपको ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिससे आप अपने बच्चों की अच्छी परवरिश कर सकते हैं। और video के एंड में मेरा सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, यदि आपने उस पॉइंट पे ध्यान नहीं दिया तो आपकी सारी मेहनत व्यर्थ हो जाएगी। इसलिए video को लास्ट तक ज़रूर देखना दोस्तों। दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि हम अपने बच्चों की अच्छी परवरिश कैसे कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक। दोस्तों, आज मैं कुछ तरीके आपको ऐसे बताने जा रहा हूं जिससे आप अपने बच्चों को कामयाब बना सकते हैं, काबिल बना सकते हैं, एक अच्छा इंसान बना सकते हैं, उन्हें एक ऐसा फाइटर बना सकते हैं जो मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति में भी लड़ता रहे। दोस्तों, आज मैं कुछ आपको ऐसे ही पॉइंट बताऊंगा जिससे आपका बच्चा एक अच्छा इंसान बन सके। कहानी सुनाना। दोस्तों, हमें अपने बच्चों को कहानियाँ सुनानी चाहिए। जैसे ही आपका बच्चा सात या आठ साल का हो जाए, उसके बाद से उसको motivational कहानियाँ सुनानी शुरू कर दें। उसको योद्धाओं की कहानियाँ सुनाएं, उसको ऐसे लोगों की कहानियाँ सुनाएं जिन्होंने मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति में भी अपना धैर्य रखते हुए उन परिस्थितियों को पराजित किया हो। उन्हें लॉजिकल कहानियाँ सुनाएं जिनमें तर्क शक्ति का इस्तेमाल होता हो, इससे उनका मानसिक विकास होगा। उन्हें छोटी-छोटी पंचतंत्र की कहानियाँ सुनाएं, अकबर बीरबल की कहानियाँ सुनाएं, तेनाली रमन की कहानियाँ सुनाएं, जहाँ लॉजिकल रीजनिंग हो। कहानियाँ सुनने से दोस्तों बच्चों का तार्किक विकास होगा, उनकी तर्क शक्ति बढ़ेगी, उनकी कल्पना शक्ति बढ़ेगी, वे मानसिक रूप से मजबूत होंगे। उनके सामने एक उदाहरण होगा कि कैसे लोगों ने कठिन परिस्थितियों को हराकर अपने आप को एक मजबूत इंसान बनाया। और दोस्तों, ये कहानियाँ सुनना एक पैसिव लर्निंग की तरह है कि आप बच्चे को सब कुछ सिखा भी रहे हो और उसको पता भी नहीं चलेगा कि मैं, मेरा दिमाग इतना मजबूत हो चुका है। इसलिए दोस्तों, अपने बच्चों को कहानियाँ ज़रूर सुनाएं। दूसरा पॉइंट है, अपने घर में ऐसे लोगों की फ़ोटो लगाना जिन्होंने जीवन में कुछ ना कुछ किया हो, कुछ बड़ा किया हो, जिनके कामों से समाज को एक नई दिशा मिली हो। और ख़ासकर उन लोगों की फ़ोटो लगाएं जो आजकल ट्रेंड में है, ताकि आपके बच्चे कनेक्ट कर पाएँ।
जैसे महेंद्र सिंह धोनी है, रतन टाटा हैं, मैरी कॉम है, और आजकल के जो बिजनेस टाइकून वगैरह हैं, इन सब की आप फ़ोटो लगा सकते हो। इससे क्या है, आपका बच्चा इनको कनेक्ट करेगा। आप पुराने आदर्शवादी लोगों की फ़ोटो लगा लोगे तो आपका बच्चा उनसे कनेक्ट नहीं कर पाएगा। उनकी विचारधारा उस समय के हिसाब से अच्छी थी, लेकिन आज का जो समय है उसके हिसाब से आज के लोगों की विचारधारा आपके बच्चे को ज़्यादा सूट करेगी। उनकी फ़ोटो देख देख के आपके बच्चे जानने के इच्छुक होंगे कि इन्होंने अपने जीवन में कैसे और क्या किया है। इसलिए दोस्तों, अपने घर में इन लोगों की फ़ोटो ज़रूर लगाएं। तीसरा पॉइंट है हमारा बुक्स पढ़ना। अपने घर में अच्छी अच्छी बुक्स रखें, कहानियों की बुक्स रखें, बायोग्राफी की बुक्स रखें। घर पे अच्छी अच्छी बुक्स रखने से आपका बच्चा उन्हें देख देख के कभी ना कभी उनको पढ़ना शुरू करेगा। उनका दिमागी विकास होगा, उनकी एक तर्क शक्ति, कल्पना शक्ति बढ़ेगी। इसलिए दोस्तों, अपने घर में अच्छी अच्छी बुक्स रखें, खासकर छोटी छोटी कहानियों की, जिससे कि बच्चा बोर ना हो। और यदि बड़ा बच्चा है तो आप बायोग्राफी की बुक्स भी रख सकते हैं। जिन लोगों ने अपने जीवन में संघर्ष किया हो, समाज की दिशा बदली हो, उन लोगों की बुक्स रख सकते हैं। आपको अपने बच्चों को बुक्स का एक्सेस ज़रूर देना चाहिए। मेरा चौथा पॉइंट है एक्सरसाइज करना। दोस्तों, बच्चों में एनर्जी बहुत होती है और यदि इस एनर्जी को आपने दिशा नहीं दी तो ये गलत दिशा में भी भटक सकती है। आपका बच्चा गलत संगत में भी पड़ सकता है, गलत कामों में भी लग सकता है। इसलिए आप अपने बच्चों को स्पोर्ट्स की एक्टिविटी ज़रूर करवाएं। यदि आपका बच्चा छोटा है तो उसे खिलाएं, खेलने दें, कूदने दें, मस्ती करने दें। उसकी सारी एनर्जी आप खेलकूद में लगा दें। और यदि बड़ा बच्चा है तो उसे जिम ज्वाइन करवाएं। एक्सरसाइज करने से बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास दोनों होता है। अब कुछ लोग सोचेंगे शारीरिक तो ठीक है, मानसिक विकास एक्सरसाइज से कैसे होता है? तो मैं बताऊं, कभी आपने दौड़ लगाई होगी, एक किलोमीटर की दौड़ है, और आपके जैसे ही आपने दौड़ शुरू की, आपके मन में थोड़ा सा आगे चलते ही विचार आने लगते हैं कि छोड़ यार, क्या करना है, ज़रूरी थोड़ी है, अच्छा पैसा कमा रहा हूँ मैं। लेकिन उन विचारों को साइड में रखते हुए आप कंटिन्यू दौड़ते रहेंगे, कंटिन्यू दौड़ते रहेंगे, तो वो एक किलोमीटर आपका थोड़ी देर बाद हो जाएगा। तो हुई ना मानसिक मजबूती। आपने अपने नेगेटिव विचारों को कंट्रोल करते हुए अपनी रेस पूरी की। ये एक तरह से मानसिक मजबूती देता है। और वैसे भी कभी आप देखना, जब आप परेशानी में हो, टेंशन में हो, तो एक्सरसाइज करके देखना, वो भी सुबह सुबह, आपकी आधी टेंशन तो एक्सरसाइज से ही उड़ जाएगी।
आपका दिमाग हल्का महसूस करेगा, रिलैक्स महसूस करेगा। इसलिए दोस्तों, अपने बच्चों को एक्सरसाइज ज़रूर करवाएं। बच्चों को तो बेहद ज़रूरी है एक्सरसाइज करवाना, वैसे तो सभी को करना चाहिए, लेकिन बच्चों के लिए मस्ट है। और मेरा पांचवा पॉइंट है दोस्तों कि आप अपने बच्चों के पेरेंट्स बनने की जगह उनके दोस्त बन जाइए। उनसे बातें कीजिए, उन्हें सलाह दें, मगर एक पेरेंट्स की तरह नहीं, एक दोस्त की तरह। अकेले में उनके साथ खुल के बातें करें, मस्ती करें, इंडोर एक्टिविटीज़ करें, खेल कूद करें, ताकि वे अपनी हर बात आपसे खुल के कर सकें। मेरा यह पॉइंट उन माँ बाप के लिए तो बेहद ज़रूरी है जिनके बच्चे 10 साल को क्रॉस कर चुके हैं। आपको अपने बच्चों का विश्वास जीतना होगा और तभी आप अपने बच्चों को सही राय दे सकते हैं और बुरी संगत से बचा सकते हैं। दोस्त बनना दोस्तों बहुत ज़रूरी है अपने बच्चों का, ताकि वे हर चीज़ आपसे शेयर करें। और जब आपको सारा इनपुट उनसे मिलेगा, उसके बाद ही आप एक दोस्त की तरह उनकी समस्याओं को सुलझाएं और उसके बाद ही आप उन्हें अच्छे और बुरे की समझ दे सकते हैं। इसलिए अपने बच्चों के दोस्त बने रहिए। और मेरा सबसे लास्ट का पॉइंट जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यदि आपने ये चीज़ ध्यान नहीं रखी तो आपके ऊपर किए हुए सारे काम शून्य हो जाएंगे। आपको अपने बच्चों की संगत का ध्यान रखना पड़ेगा। उसके कौन तो दोस्त हैं, वे करते क्या हैं, क्या उनकी सोच है, इस चीज़ का आपको बेहद ज़रूरी ध्यान रखना पड़ेगा। यदि आपके बच्चों की संगत ख़राब है तो आप कुछ भी कर लीजिए, आप उनको बचा नहीं सकते, वे आपसे लड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। इसलिए अपने बच्चों के दोस्तों पर ज़रूर नज़र रखें, उनकी एक्टिविटी पर ध्यान दें और जैसे ही पता चले कि आपका बच्चा गलत संगत में है, तुरंत उस पर एक्शन लें, ज़रा सी भी ढिलाई ना बरतें, क्योंकि ये काम ऐसा है कि अगर आपने इस काम में ढिलाई बरत दी तो आपके सारे किए कराए पर पानी फिर जाएगा। इसलिए अपने बच्चों की संगत पर ज़रूर ध्यान दें। तो ये थी दोस्तों मेरी कुछ बातें जिससे आप अपने बच्चे को मजबूत बना सकते हैं, उसका भविष्य सुधार सकते हैं, उन्हें एक मजबूत इंसान बना सकते हैं। मिलते हैं नई video में एक नए टॉपिक के साथ। Bye bye.